Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। एकदम सिंपल सीधी पट्टी की हेल्प से मैंने इसे बनाया हुआ है। मैंने थंबनेल लगा दिया, आपने देखा होगा कितना ईजी है इसे बनाना। और देखिए मैं दो नंबर के कान्हा को पहना रही हूँ। और आप लोग पूछते हैं कि मेरे पास सभी साइज के कान्हा जी कहाँ से है, तो ये सभी लोग सेल होने के लिए आते हैं। ये देखिए इस तरह से पहना दूंगी और इसीलिए मैं यहाँ पे इन्हें वुडन के ऊपर बैठा देती हूँ। मैं इनकी पूजा नहीं करती, जिनकी मैं पूजा करती हूँ वो वीडियो में आते ही नहीं हैं। ये देखिए इस तरह से करके आप चाहें तो यहाँ पे एक पिन भी लगा सकते हैं ये, या फिर इसे सिल सकते हैं आप चाहें यहाँ पे। तो, तो मैं यहाँ पे अभी एक पिन लगा देती हूँ। ये देखिए पूरा हमारा एकदम सर्कल में आएगा, ऐसा नहीं है कि खुला आएगा। ये देखिए पूरी एकदम हमारी गोल सी पोशाक बन के आएगी ऐसे करके। और साथ में हमने मैचिंग की कैप भी बनाई हुई है। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये देखिए ये रहा हमारा मेजरमेंट चार्ट। इसकी हेल्प से आप किसी भी साइज के लिए ये ड्रेस बना सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया हुआ है। ये देखिए मैंने यहाँ पे दो कलर में ऊन लिया है, साथ में ये अपनी टू एम एम में क्रोशिया हुक ली हुई है। चलिए स्टार्ट करते हैं। एकदम सिंपल और आसान तरीके से हम बनाएंगे। सबसे पहले तो हमें यहाँ पे इस तरह से एक लूप बनानी है, बना ली। इसमें अपने हुक को डालेंगे और डालने के बाद हम इस तरह से खींचेंगे। खींचने के बाद हमने यहाँ पे देखें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। हमने यहाँ पे सोलह चेन बनाई। अब एक चेन हमारे हुक में, इसके बाद हम दो चेन का गैप देंगे और तीसरी चेन में जो है हम इस तरह से करके देखिए डालेंगे। फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, इसे हम डबल क्रोशिया बोलते हैं। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे अब हम अगली चेन में डालेंगे। हमने यहाँ से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे हम अगली चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। इसी तरह हम यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। चलिए बनाती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए बनाते हुए हम लगभग एंड तक आ गए हैं, तो एंड में भी हमें बुन लेना है। ये एंड में भी दिखा देती हूँ क्योंकि कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, दीदी आखिरी में आपने कैसे बुना। देखिए ये हमारी लास्ट चेन है, हम यहाँ पे इस तरह से इसमें डालेंगे, यहाँ से ऊन को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, बस ये हमारा यहाँ पे बन गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसे टर्न करना है। टर्न करने के बाद यहाँ पे हम अपना दूसरा कलर लगाएंगे। तो देखिए इसमें आप कई सारे कलर भी लगा सकते हैं और इस तरह से दो कलर भी लगा सकते हैं। दूसरा कलर लगाने के बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले ये देखें एक और दो, दो चेन बनानी है। दो चेन बनाने के बाद यहाँ पे जो सारा हमारा ऊन है ये सब हम येलो वाला देखिए ये जो छोटा वाला बड़ा वाला सब हम इस तरह से करके यहीं पे पकड़ लेंगे, जिससे हम जब पीछे से बुनेंगे तो इसी में ये हाइड हो जाएगा। और ये येलो वाला भी पकड़ना है जो हमारे लंबे गोले के साथ चल रहा है। अब देखिए इस तरह से करना है और यहाँ पे ये फर्स्ट चेन में डालेंगे। अब देखिए ये हमारी चेन के साथ इसी में दब जा रहा है ऊन, तो यहीं पे हमारा हाइड हो जाएगा। हमने इस तरह से डबल क्रोशिया बना ली। फिर हमने ऐसे किया, अगली चेन में डालेंगे, इस तरह से फंदे को निकाला और हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया बना दी। फिर हमने ऐसे किया, फिर यहाँ पे नेक्स्ट चेन में डालेंगे, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार। फिर हमें इसी तरह से करना है। फिर यहाँ पे अगली चेन में डालेंगे, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। इसी तरह से हम यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या। ये देखिए हमने एंड तक बुन दिया है, आप फिनिशिंग देख सकते हैं, दोनों साइड से हमारी अच्छी आएगी। और जो हमारा ऊन था वो भी यहीं पे हमारे बीच में हाइड हो गया है। और ये देखिए ये ऊन हमारा यहाँ तक आ गया है। तो अब हमें क्या करना है, ये वाले ऊन से हम बुनेंगे। ये देखिए अभी आपको मैं पूरी रो बुन के दिखा देती हूँ किस तरह से आएगी, जिससे आपको किसी को भी कन्फ्यूजन ना हो। सभी साइज में मेजरमेंट बताऊंगी अभी आगे। लेकिन इस तरह से करना है और यहाँ से ये हमें इसी में ऐसे पकड़ लेना है। ये जो हमारी चेन आ रही है इसी के साथ हम पकड़ लेंगे। तो यहाँ पे देखें इस तरह से एक और दो हमने चेन बनाई और अब हमारा जो फर्स्ट चेन है इसमें हमने डाला। ये देखिए ये ऊन भी हमारा इसी हुक के ऊपर आ रहा है, इसीलिए ये हमारा यहाँ पे फंस रहा है। ये देखिए इस तरह से हमने डबल क्रोशिया बुन दी। फिर हमने ऐसे किया, अगली चेन में डालेंगे डबल क्रोशिया बुन दिया, फिर अगली चेन में डाला और डबल क्रोशिया बुन दिया। इसी तरह से यहाँ पे हमारा बनेगा सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया और उतने का उतना ही हमारा रिपीट होता चला जाएगा। चलिए पूरी रो आपको बुन के दिखाती हूँ। किसी भी साइज में बुनिए सेम यही रहेगा, बस हमारे फंदे जो हैं वो चेंज रहेंगे, किसी में ज़्यादा रहेंगे और किसी साइज में कम रहेंगे, बाकी पैटर्न हमारा यही रहेगा। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप लोग लाइक सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं करते हैं, सिर्फ पंद्रह परसेंट या चौदह परसेंट लोगों ने ही सब्सक्राइब करके रखा है। आप लोग वीडियोस देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं चैनल को। अगर आपको पसंद आती है वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। ये देखें इस तरह से हम बुनेंगे, बिल्कुल हल्के हाथों, कोई खींचना नहीं, कहीं से कुछ नहीं, नॉर्मल हमें इसे बुनते चले जाना है। अब देखिए जो हमारी लास्ट वाली है चेन, इसमें भी हम इस तरह से बुन देंगे। ये हमारा ऐसे करके देखें आ गया है। अब हमें इसे टर्न करना है और टर्न करने के बाद हम अपना ये वाला कलर लगा लेंगे। सब कुछ सेम वैसे ही है, देखिए कुछ चेंज नहीं हुआ है। ये इस तरह से ये कलर लगाया हमने और अब हमें इस कलर से बुनना है। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से एक और दो, दो चेन बनाई। यहाँ से येलो वाले को पीछे से करके पकड़ेंगे, आगे से नहीं पकड़ना है, पीछे की साइड से ऐसे पकड़ लेना है और पकड़ने के बाद फिर अपना वही डबल क्रोशिया सभी चेन में एक एक बार बनाते चले जाना है। तो चलिए अब मैं इसे लंबा करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है।
ये देखिए मैंने यहाँ पे इतनी लंबी सी अपनी पट्टी बना ली। यहाँ टोटल मैंने ये जो आप रो देख रहे हैं टोटल चौवालीस रो बनाई हुई है। अब हमें आपको सभी साइज में मेजरमेंट पहले बता देती हूँ, उसके बाद देखेंगे हमें क्या करना है। ये देखें यहाँ पे मैंने मेजरमेंट चार्ट बनाया है, काफ़ी टाइम लगता है गाइस, तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। देखिए ये मैं बना रही हूँ दो नंबर एक आना के लिए, मैंने यहाँ सोलह चेन के अंदर चौवालीस रो बनाई है डबल क्रोशिया की। सोलह सबसे पहले हमने चेन बनाया, उसके बाद ये टोटल रो हमारी जो है यहाँ पे टोटल चौवालीस है, आप गिन सकते हैं। ये देखें इस तरह से जीरो साइज में आपको बारह फंदे बनाने हैं, बारह चेन बनानी है और उसके अंदर आप बत्तीस हाफ बत्तीस अपनी ये टोटल डबल क्रोशिया बनाइए। एक नंबर में आपको चौदह बनानी है चेन, उसके अंदर अड़तीस आपकी रो रहेंगी। दो नंबर में हमारी सोलह रहेगा चेन और चौवालीस रो रहेगी, जैसे हमने यहाँ पे किया है। तीन नंबर में अट्ठारह चेन बनानी है और बावन हमारी रो रहेगी। चार नंबर में हमें बीस चेन बनानी है और हमारी साठ जो है वो रो रहेगी। पाँच नंबर में हमें बाईस चेन बनानी है और सिक्सटी एट अड़सठ रो रहेगी। छः नंबर में हमें चौबीस चेन बनानी है और हमारी छिहत्तर रो रहेगी, सेवेंटी सिक्स। सात नंबर में हमें छब्बीस चेन बनानी है और हमारी पचासी एट्टी फाइव रोज़ रहेंगी। आठ नंबर में हमें अट्ठाईस चेन बनानी है और नाइन्टी फाइव पंचानवे रो रहेगी। नौ नंबर में हमें तीस चेन बनानी है और हमारी एक सौ पाँच रो रहेगी। दस नंबर में हमें बत्तीस चेन बनानी है और हमारी टोटल यहाँ पे एक सौ पंद्रह रो रहेगी। इस तरह से आप इसे बुन लीजिए। अब मैं बताती हूँ इसके आगे हमें क्या करना है। अब हमें बनानी है अपनी चोली, तो इसे हम साइड करते हैं। मैंने सब कुछ अलग अलग बना के फिर स्टिच किया है जिससे आपको इजी हो बनाने में। तो चोली मैं बनाऊंगी अपने येलो कलर से, पहले हम चेन बनाएंगे। ये देखें इस तरह से यहाँ पे जैसे मैंने आपको लूप बनाना बताया था, आप उस तरह से लूप बना लीजिए और फिर यहाँ पे हमारी ये चेन बन जाएगी। ये देखें मैंने यहाँ पे चार चेन बनाई, इसी में हम फ्लावर बना लेते हैं एक छोटा सा, जिससे हमारा ऊन जो है निकले ना। तो फ्लावर बनाने के लिए देखिए इस तरह से ज्वाइंट करने के बाद हमने चार चेन बनाया और इसे यहाँ पे ऐसे करके ज्वाइंट कर लेंगे। फिर यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, चार चेन बनाई, फिर यहाँ पे हम ज्वाइंट कर देंगे। फिर वही चीज़ करना है, एक दो तीन चार, चार चेन बनाई और फिर यहाँ पे हमें ज्वाइंट कर लेना है। फिर देखें एक दो तीन चार, चार चेन बनाई और यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे। टोटल पांच बार हमें सेम चीज़ करनी है। एक दो तीन चार, चार चेन बनाने के बाद यहाँ पे हमने ज्वाइंट कर देना है। ये देखें इस तरह से इसे हम ऐसे करके और कट कर लेंगे। ये हमारा फ्लावर हो गया।
ये देखिए हमारा जो छोटा सा फ्लावर है ये हमारी अब चोली पे लगाने के काम आएगा। इसे हम साइड करते हैं और सेम तरीके से मैंने एक और फ्लावर बनाया है। यहाँ पे हमें इसे कट नहीं करना है क्योंकि हम इसी में अपनी ये जो चेन है वो बुनेंगे। ये देखें ये इस तरह से हमें चेन बुनी है और यहाँ जो ऊन है आप इसी में ऐसे फंसा सकते हैं। ये देखिए एक चेन बुनने के बाद अपने ऊन को ये इधर कर दीजिए और फिर एक चेन बना लीजिए। फिर हमारा ये जो ऊन आ रहा है इसे अब हम इस साइड से इस साइड कर लेंगे ऐसे और फिर यहाँ पे ये एक चेन बनाएंगे। देखिए यहीं पे हमारा फंस जाएगा इसी के बीच में, ये हमने बुन दिया। ये देखिए यहीं पे ही हमारा ऐसे फंस गया। अब इसे हम पास से कट कर सकते हैं। अब देखिए इस तरह से हम यहाँ पे अब लंबी सी चेन बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इतनी लंबी सी ये चेन बनाई है। अब हमें क्या करना है, यहाँ देखिए इस तरह से पकड़ेंगे और यहाँ पे हम एक दो तीन चार, चार चेन बनाएंगे और यहाँ पे हमें डाल के इसे ज्वाइंट कर देना है। अब इसी के बीच में हम अपना फ्लावर बना लेंगे। तो देखें एक दो तीन चार, चार चेन बनाई और यहाँ पे इस तरह से हमने डालना है अपने होल में जो हमने अभी छोटा सा बनाया है और यहीं पे डाल के हमने इसे ज्वाइंट कर दिया। ये देखिए कितना इजी है। फिर हमने यहाँ पे एक दो तीन चार, चार चेन बनाई और फिर हमें इसी होल में डालना है और इसे ज्वाइंट कर लेना है। ये इस तरह से ज्वाइंट हो गया। फिर एक दो तीन चार, चार चेन बना के सेम होल में डाल के ज्वाइंट करना है। ऐसे ही हम पांच बार टोटल करेंगे। तीन बार हो गया, दो बार और करके नॉट लगा के कट कर लूंगी तो ये मेरा हो जाएगा। ये देखिए हमारा बन गया। आपको सभी साइज में इसी तरह से एक बना लेना है। अब देखिए ये बना रही हूँ मैं दो नंबर एक कान्हा के लिए, तो यहाँ पे मैं बनाऊंगी अपनी बीस डबल क्रोशिया। तो इस तरह से अपना ये सेकंड कलर ले लेते हैं, इसी से हम बुनेंगे। तो यहाँ पे टोटल बीस हमें डबल क्रोशिया बनानी है। तो इस तरह से करके लेके लेना है। ये अपने हुक को हम ऐसे, ये हमारी जो चेन बनाई है हुक के ऊपर रखा, यहाँ से हमने ऊन को इस तरह से निकाला और निकालने के बाद ये हमने लॉक कर लिया। ये देखिए लॉक करने के बाद हम एक और दो, दो चेन बनाएंगे। ये हमने जो दो चेन बनाई है ये भी हमारा एक डबल क्रोशिया ही माना जाता है। तो इस तरह से करना है। ये हमने ऐसे डाला, ऊन को निकाला और हमने डबल क्रोशिया बुन दी। ये इस तरह से एकदम आपको हल्के हाथों बुनना है, ढीला ढीला बुनना है, तभी आपका ये सरकेगा। और ये देखिए जो ऊन है वो हम अपनी चेन के साथ इस तरह से पकड़ लेंगे तो इसी के बीच में ये हमारा बुनता जाएगा। तो यहाँ हमने दो चेन और एक डबल क्रोशिया बनाई तो टोटल हमारी दो डबल क्रोशिया हो गई और ये देखिए ये तीन हो गई। इस तरह से करके यहाँ पे टोटल हमें बीस डबल क्रोशिया बनानी है। तो चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है।
ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी टोटल बीस डबल क्रोशिया बना दी है। अब हम इसे इस तरह से टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखिए इस तरह से एक और दो दो चेन बनाई। अब यहाँ पे जो हमारी फ़र्स्ट चेन दिख रही है, ये हम इसी से अपनी डबल क्रोशिया बनाना स्टार्ट कर देंगे। ये देखिए सभी चेन में सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया हमें बनानी है। ये इस तरह से करके देखिए अगली चेन में भी हमने एक बार बनाया। चलिए इस तरह से बनाते हुए लास्ट तक आती हूँ, फिर आपको बताऊंगी आगे क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे बुनते हुए हम लगभग लास्ट तक आ गए हैं, तो लास्ट का भी दिखा देती हूँ क्योंकि कुछ लोग लास्ट में ही कंफ्यूज हो जाते हैं। ये देखिए ये इस तरह से करके ये हमने डबल क्रोशिया बुन दिया। ये देखें ये ऐसे करके यहाँ पे हमने बुन देना है। ये देखिए मैंने सभी चेन में बुन दिया। यहाँ पे स्टार्टिंग में आपका बीस था, यहाँ ऊपर भी आपका टोटल बीस ही आएगा डबल क्रोशिया, एक भी कम नहीं होगा। जितना आपने स्टार्ट किया होगा उतना ही यहाँ आपका आना चाहिए। आप एक बार इसे गिन भी सकते हैं। ये देखिए हमारा दो रो हो गया। अब हमें यहाँ पे इसे अपना अलग करना है। हम अपना स्लीव, आगे का पल्ला, पीछे का पल्ला सब निकालेंगे। तो देखिए ये दो नंबर के लिए मैंने यहाँ पे चार तीन छः तीन चार मीन्स चार हमें डबल क्रोशिया बुननी है, तीन चेन बनानी है, छः डबल क्रोशिया बुननी है, तीन चेन बनानी है और चार डबल क्रोशिया बुननी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमने यहाँ पे इसे इस तरह से टर्न करना है। टर्न करने के बाद देखिए ये जो हम स्टार्टिंग में दो चेन बनाएंगे, एक और ये दो, ये भी हमारा एक डबल क्रोशिया ही माना जाता है। यहाँ पे सबसे पहले मैंने लिखा है देखिए चार, तो यहाँ पे एक हमारा बन ही गया। अब ये देखें ये हमारा दो हो गया, ये तीन हो गया और ये चार हो गया। ये देखें ये चार हमारी डबल क्रोशिया आ गए। उसके बाद मैंने यहाँ पे देखिए तीन लिखा हुआ है, मीन्स यहाँ पे हमें तीन गैप देना है, तीन चेन बनानी है, एक दो तीन। तीन चेन बनाने के बाद इस तरह से लपेट लेंगे। लपेटने के बाद यहाँ से आप गिन लीजिए एक दो तीन, तीन का हमें गैप देके अगले में बुनना है। और बीच में हमने यहाँ पे देखिए छः लिखा हुआ है, मीन्स यहाँ पे हमें टोटल छः डबल क्रोशिया बनानी है। एक में बना दिया, ये दूसरा, ये तीसरी चेन में, ये चौथी चेन में, ये पांचवी चेन में और ये लास्ट छठी चेन में। ये देखें ये बुन दिया। फिर यहाँ पे हमें तीन का गैप देना है, मीन्स यहाँ पे फिर से हमें तीन चेन बना लेनी है, एक दो तीन। और यहाँ पे देखें एक दो तीन, तीन चेन का गैप देके अगली चेन में बनाएंगे। यहाँ लास्ट में भी हमें चार ही चाहिए, तो आपकी चार चेन ही बचेगी। अगर आप सही से बनाते आएंगे तो आपका उतना ही बचेगा मैंने जितना लिखा हुआ है। ये इस तरह से बन गया। ये देखें ये हमारा हो गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसे टर्न करना है और सभी चेन में हम एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बना देंगे। तो देखिए इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया हमें बुन देना है सभी चेन में सिर्फ एक एक बार। और ये जो हमारा होल है हम इसमें भी बुनेंगे। यहाँ देखिए चार हो गया, तो अब होल में हम तीन बुन देंगे इस तरह से, एक दो तीन। होल में तीन बुनने के बाद ये पहली जो है हमारी, इसे हमें छोड़ना नहीं है। ये पहली चेन से ही हम अपना स्टार्ट कर लेंगे। टोटल बीच में भी आपका छः आना चाहिए। देखिए यहाँ से भी गिन सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। टोटल छः आना चाहिए आपका बीच में, उतनी ही आपकी आएगी जितने से आपने इसे स्टार्ट किया होगा। सभी साइज में हमारा यही पैटर्न रहेगा, बस हमारे फंदे जो हैं वही चेंज रहेंगे। ये देखें इस तरह से ये मैंने बुन दिया हाफ डबल क्रोशिया। जब तीनों फंदों को हम एक साथ उतारते हैं तो उसे हम हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। जैसे देखें इस तरह से लपेटा, वो होल में हमें तीन बार बनाना है तो इस तरह से डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे तीनों को एक साथ उतार दिया, इसे हम हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। ये देखें ये इस तरह से ये तीन हमारा इसमें हो गया। अब इधर भी हमारा चार बनना चाहिए टोटल, तो एक यहीं से आप स्टार्ट कर लीजिए तो आपका बनेगा चार, नहीं तो नहीं बनेगा। ये इस तरह से करके हमने यहीं से स्टार्ट कर लिया। अब इधर आपको ये तीन जो दिख रहा है इसमें आप बना लीजिए, तो टोटल आपका चार हो जाएगा। उतना ही आना चाहिए जितना हमारा नीचे रहेगा। अब देखिए मैंने अपने घेर में आपको नॉट लगाना नहीं बताया था, तो यहाँ पे बताती हूँ। इस तरह से एक चेन बनानी है, इसे थोड़ा लंबा करना है और कट कर देना है, बस ये आपकी नॉट आ जाएगी। ये देखिए ये हमारी चोली भी कंप्लीट हो गई। अब मैंने यहाँ पे क्या लिखा है आप ध्यान से पढ़िए। देखिए दो नंबर के आगे मैंने लिखा हुआ है दो और वन पॉइंट फाइव, मीन्स हमने ऊपर की जो रो है वो पूरी दो रो बनाई है और नीचे हमने एक रो डबल क्रोशे की और उसके बाद वाली रो जो है वो हाफ डबल क्रोशे की बनाई है। और एक चीज़ और मैंने अलग क्यों किया हुआ है, ये आगे मैंने मैं जो आपको बताने जा रही हूँ, यहाँ एक वन पॉइंट फाइव या टू, इसी के तुरंत बाद आपका जो है वो स्लीव बन जाना चाहिए। तो आप इस तरह से इसे डिवाइड कर लीजिएगा। अब चलिए पहले आप देख लीजिए कि कितने आपने यहाँ पे अपनी डबल क्रोशिया बनानी है किस किस साइज के लिए। तो देखिए जीरो साइज में आपको बारह डबल क्रोशिया बनानी है, एक नंबर में सोलह, दो नंबर में बीस जैसा हमने यहाँ पे बनाया है, तीन नंबर में चौबीस, चार नंबर में अट्ठाईस, पाँच नंबर में बत्तीस, छः नंबर में छत्तीस, सात नंबर में चालीस, आठ नंबर में छियालीस, नौ नंबर में बावन और दस नंबर में अट्ठावन, फिफ्टी एट आपको डबल क्रोशिया बनानी है। इसके बाद आपको क्या करना है, सेम उतने में ही आपको देखिए जीरो साइज में एक रो बुन लेनी है डबल क्रोशिया की, एक नंबर में आपको दो रो बुननी है जिसमें से एक रो आपकी रहेगी डबल क्रोशिया की और दूसरी हाफ डबल क्रोशिया की। दो नंबर में आपको दो रो बुन लेनी है, दोनों रो डबल क्रोशिया की रहेगी जैसे कि हमने यहाँ पे बुना हुआ है। तीन नंबर में आपको तीन रो बुननी है जिसमें से दो आपकी डबल क्रोशिया की और एक हाफ डबल क्रोशिया की रहेगी। चार नंबर में भी आपको टोटल तीन रो बुननी है जिसमें से दो आपकी डबल क्रोशिया की और एक हाफ डबल क्रोशिया की रहेगी। पाँच नंबर में आपको टोटल तीन रो बुननी है, तीनों आपकी डबल क्रोशिया की रहेगी। छः नंबर में भी आपको तीन रो बुननी है, तीनों डबल क्रोशिया की रहेगी। सात नंबर में आपको चार रो बुननी है, चारों डबल क्रोशिया की। आठ नंबर में पाँच रो बुननी है, पांचों डबल क्रोशिया की। नौ नंबर में छः रो बुननी है, आपकी छः रो डबल क्रोशिया की रहेगी।
सात नंबर में ये देखिए, सात नंबर में आपको टोटल अपनी चार रो बुननी है, चारों आपकी डबल क्रोशे की रहेगी। आठ नंबर में पाँच रो बुननी है, पांचों डबल क्रोशे की। नौ नंबर में छः रो बुननी है, छः डबल क्रोशे की। और दस नंबर में सात रो बुननी है, सातों आपकी डबल क्रोशे की रहेगी। अब देखिए आप क्या करिए, इतनी इतनी रो बनाइए और इतनी रो बनाने के बाद अब आपको डिवाइड करना है उसे। तो देखिए कितने कितने फंदे में डिवाइड करेंगे। मैंने यहाँ पे चार फंदा बुना, तीन चेन बनाई, छः बुना, तीन चेन बनाई और फिर चार चेन बनाई। जीरो साइज में आपको तीन फंदे में डबल क्रोशिया एक चेन बनानी है और जब आप एक चेन बनाएंगे तो नीचे से आपका एक डबल क्रोशिया, एक जो चेन है वो छूट जानी चाहिए। जैसे हमने यहाँ तीन ऊपर बनाया था चेन, तो तीन हमने चेन छोड़ने के बाद चौथे में बनाया। ये देखिए जब हमने यहाँ पे अपनी तीन ऊपर से चेन बनाई तो यहाँ से एक दो तीन, तीन चेन का गैप दिया, तब ये हमारा होल आएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। तो जीरो साइज में हमें तीन डबल क्रोशिया, एक चेन, चार डबल क्रोशिया, एक चेन और तीन डबल क्रोशिया बनानी है। एक नंबर में तीन डबल क्रोशिया, दो चेन बनाएंगे तो नीचे से हमें दो का छोड़ना है। फिर बीच में हमारी छः डबल क्रोशिया, दो चेन, फिर तीन डबल क्रोशिया। दो नंबर के लिए चार हमारी डबल क्रोशिया, तीन चेन, छः डबल क्रोशिया, तीन चेन और चार डबल क्रोशिया। तीन नंबर में हमारी पाँच डबल क्रोशिया, चार चेन, छः डबल क्रोशिया, चार चेन और फिर पाँच डबल क्रोशिया। जब यहाँ पे आप ऊपर चार चेन बनाइए तो यहाँ से एक दो तीन चार, चार आप चेन छोड़ के फिर पांचवी चेन में बनाना स्टार्ट करिए। इसी तरह से आपको सभी साइज में करना है। चार नंबर में हमारी पाँच रहेगी डबल क्रोशिया, पाँच चेन, आठ डबल क्रोशिया, पाँच चेन, फिर पाँच डबल क्रोशिया। और पाँच नंबर में हमारी छः रहेगी डबल क्रोशिया, छः चेन, आठ डबल क्रोशिया, फिर छः चेन, फिर हमारी छः डबल क्रोशिया। छः नंबर में हमारी सात रहेगी जो है डबल क्रोशिया, फिर छः चेन, दस डबल क्रोशिया, फिर छः चेन और फिर सात डबल क्रोशिया। सात नंबर में आठ डबल क्रोशिया, सात चेन, दस डबल क्रोशिया, सात चेन, फिर आठ डबल क्रोशिया। आठ नंबर में नौ डबल क्रोशिया, आठ चेन, बारह डबल क्रोशिया, आठ चेन, फिर नौ डबल क्रोशिया। नौ नंबर में नौ डबल क्रोशिया, नौ चेन, सोलह डबल क्रोशिया, नौ चेन, फिर नौ डबल क्रोशिया। दस नंबर में दस डबल क्रोशिया, नौ चेन, फिर बीस डबल क्रोशिया, नौ चेन और फिर दस डबल क्रोशिया। ये जब आप बुनेंगे ये सारा, तो यहाँ पे हमने एक रो आपकी बुन ही जाएगी। जैसा कि दो नंबर में देखिए, दो नंबर का मैंने बनाया है, तो दो नंबर का जो मैंने यहाँ पे दो मैंने लिखा हुआ है, तो देखिए दो ये रो बुन गई। उसके बाद मैंने लिखा है वन पॉइंट फाइव मीन्स एक रो हमारी डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की। जब हमने डबल क्रोशे की रो बनाई है उसी में हमारा ये होल आ गया है और उसके बाद हमारी हाफ डबल क्रोशे की रो हमने बुन दी है। इसी तरह से आपको सभी साइज में करना है। इसके तुरंत बाद आप बुन लीजिए। तो देखिए एक नंबर में जब आप बनाएंगे तो एक रो तो आपकी डबल क्रोशिया की हो गई और फिर दूसरी वाली रो जब आपकी डबल क्रोशिया की आएगी तो इसी में आप अपना ये पैटर्न बना लेंगे और उसके बाद एक रो आपको हाफ डबल क्रोशिया की बुन लेनी है, क्योंकि हम अपने घेर के साथ इसे सिलेंगे।
अब देखिए एक नंबर में हमें मैंने आपको बताया है कि एक रो डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की, उसके बाद हमारी जो रो आएगी उसी रो में हमारी ये स्लीव बन जाएगी और उसके बाद हमें एक रो हाफ डबल क्रोशे की बुन लेनी है। सेम हमारा यहाँ पे दो नंबर में भी है, जैसे दो नंबर में बना है ऐसे ही सेम देखिए 1.5, 1.5, 1.5 और 1.5 मैंने तीन नंबर तक लिखा है, तो सेम ऐसे ही आपका बनेगा। तो दो नंबर में मैंने आपको बना के दिखाया है, दो रो हमारी डबल क्रोशे की, एक एक हमारी डबल क्रोशे की, इसमें हमारी स्लीव बनी और फिर एक हाफ डबल क्रोशे की। तीन नंबर में हमारी यहाँ पे दो रो डबल क्रोशे की, एक हाफ डबल क्रोशे की बनाने के बाद हमें अपना ये एक डबल क्रोशे की रो और एक हाफ डबल क्रोशे की रो बनानी है। तो ये तो मैंने आपको बताया ही है। अब देखिए स्लीव बनाने के बाद वाला आपको बताती हूँ। यहाँ पे हमारी स्लीव बनने के साथ साथ दो रो रहेगी डबल क्रोशे की, तो एक में हमारा आ जाएगा स्लीव वाला और एक हमारी रो आ जाएगी डबल क्रोशे की चार नंबर के लिए। पांच नंबर के लिए भी सेम चीज रहेगा। और छह नंबर के लिए हमारी दो रो डबल क्रोशे की आएगी और एक हमारी हाफ डबल क्रोशे की आएगी, जिसमें से एक में आपका बन जाएगा स्लीव और उसके बाद आप एक डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की रो बुनेंगे। सात नंबर में हमारा 3.5 मीन्स हमारी तीन रो डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की आएगी। आठ नंबर में हमारा 3.5 वही हो गया, एक रो हमारी, तीन रो हमारी डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की आएगी। नौ नंबर में हमारी तीनों रो डबल क्रोशे की और दस नंबर में भी तीनों रो डबल क्रोशे की रहेगी। इसी में से आपका एक एक में स्लीव बन जाएगा। तो ये तो हमारी चोली हो गई, मेजरमेंट सभी साइज का बहुत अच्छे से समझाया आपको। अब चले हम बना लेते हैं कैप। तो कैप के लिए जो है मैं यहाँ पे अट्ठारह चेन बनाऊंगी और उसके अंदर ही हमें डबल क्रोशिया बनानी है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी कैप भी रेडी कर दी है। हमने यहाँ पे टोटल ये देखिए अट्ठारह चेन बनाई है और उसके अंदर हमने तीन रो डबल क्रोशे की बना ली है। आपको जीरो साइज में बारह रो बनानी है, दो रो आपकी डबल क्रोशे की रहेगी, सॉरी जीरो साइज में बारह चेन बनानी है, दो रो डबल क्रोशे की रहेगी। एक नंबर में पंद्रह चेन आपकी तीन रो रहेगी, जिसमें से दो डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की रहेगी। दो नंबर में अट्ठारह चेन, तीनों हमारी डबल क्रोशे की। तीन नंबर में हमारी बाईस चेन रहेगी और हमारी तीन रो डबल क्रोशे की, एक हमारी हाफ डबल क्रोशे की। चार नंबर में पच्चीस चेन, चार रो रहेगी, चारों डबल क्रोशे की। पाँच नंबर में अट्ठाईस चेन, पाँच रो रहेगी, जिसमें से चार डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की। छः नंबर में तीस चेन, पाँच रो, पाँचों डबल क्रोशिया। सात नंबर में चौंतीस चेन, हमारी छः रो रहेगी, जिसमें से पाँच हमारी डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की। आठ नंबर में हमारी अड़तीस चेन, छः रो रहेगी, छः हमारी डबल क्रोशे की। नौ नंबर में बयालीस चेन, हमारी यहाँ पे सात रो रहेगी, जिसमें से छः डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की। दस नंबर में हमारी पैंतालीस चेन, जिसमें से हमारी सात रो रहेगी, सातों हमारी डबल क्रोशे की। अब यहाँ से आप मेजरमेंट चार्ट का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये देखिए इस तरह से सब डिटेल में मैंने लिखा हुआ है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये जो मैंने डार्क किया है ये देखिए तीन है, ये चार और ये पाँच और यहाँ पे बारह और सोलह लिखा हुआ है। तो इस तरह से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अब हमें इसे सिलना है, हमारी ड्रेस को हम स्टिच करेंगे। सिलने के पहले दिखाऊं तो देखिए इस पे हमने अपना फ्लावर लगा दिया, इस पे दोनों साइड से स्टोन बटन लगा दिए, जिससे ये देख के और भी सुंदर लगेगा।
तो चलिए सबसे पहले हम अपनी घेर सिलेंगे। आप इसमें से कोई भी साइड सीधी उल्टी रख सकते हैं जो आपको पसंद हो। बस यहाँ पे आपको अपने ऊन को इस तरह से मैंने देखिए सुई में चार बार करके डाला हुआ है, इस तरह से यहाँ पे फंसाऊंगी अच्छे से और फंसाने के बाद यहाँ पे ऐसे करके हम कच्चा करेंगे इसे। इस तरह से ऐसे पूरी हमें इसे कच्चा करके इकट्ठा करना है। ये देखिए एकदम सिंपल है गाइस, अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस तरह से यहाँ पे आप इकट्ठा कर लीजिए ऐसे करके। चलिए मैं यहाँ पे ये सभी को पूरा अपना सिल के इकट्ठा कर देती हूँ। पूरा एकदम सिंपल यहाँ से सिलते हुए यहाँ तक आएंगे। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे सिल के इकट्ठा कर लिया। इसे इकट्ठा करके आपको अपनी ये जो चोली है इसके बराबर कर लेना है। ये देखिए इस तरह से आप नाप लीजिए कि यहाँ पे देखिए ये बराबर आ रहा है कि नहीं, तो मेरा थोड़ा सा अभी नहीं आ रहा है तो मैं थोड़ा सा और करूँगी, हल्का सा मैंने बस किया है और यहीं पे नॉट लगा लूँगी। पहले तो हमें एक नॉट लगा देनी है, उसके बाद हम इसे चोली के साथ सिल देंगे तो ये आपका गायब नहीं होगा। आप चाहे तो इसमें डोरी डाल के इसे ऐसे भी छोड़ सकते हैं, अपनी चोली और डोरी आगे आगे, मतलब अपनी चोली और डोरी अलग अलग सिल सकते हैं। तो अब देखिए मैं इसके ऊपर इस तरह से चोली को उल्टा करके रखूंगी। अगर आपने इस पर फ्लावर लगाया है तब आपको उल्टा सीधा करना पड़ेगा, नहीं तो इसकी दोनों साइड जो है वो एक जैसी ही होती है। ये देखिए इस तरह से करके हमें इसे सिलना है। तो यहाँ पे हम ऐसे करके इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए मैंने ऊन मोटा ही करके डाला हुआ है इसमें, आपको भी ऊन मोटा ही करके डालना है। बस ऐसे करके इसे सिलते चले जाना है। पूरे पे हम सिल देंगे ये ऐसे करके। ये देखिए इस तरह से हमें इसे सिलना है, पूरे पे हम इसे ऐसे ही सिलेंगे। तो चलिए मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट करती हूँ और इसे हम जल्दी जल्दी से स्टिच कर देते हैं। वहाँ गरम कर लो, वहाँ क्या हुआ, बन गया?
बनैबे करिहे लोग।
प्याज कटता
प्रज्वल को भूख लग गया।
हाँ ऐसा ही होला बाबू।
तो उसको कुछ कुछ खा लो प्रज्वल,
हाँ कुछ खा लो, बिस्कुट उस्कुट खा लो कुछ।
अभी बहुत टाइम लगेगा।
तो वहाँ नहीं खा पाए ना तब। और चालू तो कैला welcome blog वाला चैनल वा।
इतना जल्दी ना मिल जाऊंगा
जब से ही आयल बना ना शिवम हमके चिढ़ावत हवा, कहता कुछ पैसा वैसा बा।
हाँ।
हम कहली तू हमके देख के का लगता, कौन कहता एवरेज लगता तू के देख के।
का लगा था?
एवरेज।
अच्छा।
कहना यूट्यूब में पैसा वैसा बा।
हम्म,
हम कहली तू के हम का अमीर लगत हैं गरीब लगत हैं, तो कहना एवरेज लगत ही।
हम्म।
ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी ड्रेस जो है वो स्टिच कर ली है, बहुत खूबसूरत लग रही है, आप खुद से देखिए। ये देखिए अभी पहनाऊंगी तो अच्छे से आपको समझ आएगा। अब हमें कैप सिलनी है, तो सभी साइज को आप, सभी साइज के लिए आपको इसी तरह से इसे स्टिच करना होगा जैसे मैंने यहाँ पे किया हुआ है। एकदम ईजी है गाइस, बहुत आसानी से आप इसे रेडी कर सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत सी आपकी ड्रेस बनेगी। सिर्फ सीधी सीधी पट्टी मैंने बनाई हुई है और हमारी बहुत ही खूबसूरत सी एकदम सर्कल में ड्रेस बन के रेडी हुई है। तो देखें इस तरह से ये हम कैप भी स्टिच कर लेंगे। यहाँ पे ऐसे करके हमने नॉट लगा दिया, ये इस तरह से ये हमारी नॉट आ गई। अब ये ऊपर वाला जो हिस्सा है इसका, ये सर्कल वाला, ये हमें स्टिच करना है। तो ये हम इस तरह से करके इसे ऐसे स्टिच कर लेंगे। ये पूरा सिल के हमें इकट्ठा कर लेना है आपस में। ये देखें, ये ऐसे करके मैंने सिल के इकट्ठा कर लिया। बस इसे हम अच्छे से आपस में सिलेंगे और सिलने के बाद यहाँ से नॉट लगा के कट कर देंगे तो हमारी कैप भी रेडी हो जाएगी। मैंने यहाँ पे एक पॉम पॉम बना लिया है लगाने के लिए, थोड़ा सा लंबा करके कट करें और फिर इसे हम सीधा कर देंगे। ये देखिए इस तरह से ये कैप हमारी रेडी हो गई है। मैंने यहाँ पे ये पॉम पॉम बनाया हुआ है, इस पर मैं इस तरह से लगा लूँगी। तो इस तरह का पॉम पॉम बनाना मैंने आपको बहुत बार बताया है, आप रेडीमेड पॉम पॉम भी लगा सकते हैं। चलिए लगा लेती हूँ, फिर पहना के दिखाती हूँ। ये देखिए हमारी कैप जो है रेडी हो गई, इसे हमने थोड़ा सा मोड़ दिया है। और ड्रेस में आपको क्या करना है, यहाँ से आप इस तरह से खींच के सभी फंदों को इकट्ठा कर लीजिए। तो देखिए ये गले पे एकदम सेट हो जाएगी। तो चलिए पहनाती हूँ, फिर दिखाऊंगी आपको। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे दो नंबर के कान्हा को पोशाक पहना दी है, एकदम सिंपल और आसान तरीके से आपको बना के दिखाया है। और पहनाना मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही दिखा दिया, अगर आपने वीडियो स्किप कर दिया तो आप जाके चेक कर सकते हैं। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।